दोस्तों STUDY91 के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष करंट अफेयर की श्रृंखला में मैं एक ऐसे टॉपिक को लेकर हाजिर हूं जिसमें बहुत सारे सवाल आपसे आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। जैसे कि आज दोस्तों हम बात करेंगे कुछ राजनीतिक क्षेत्र से संबंधित प्रश्न होंगे जो सवाल आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। योजना और परियोजना के भी कुछ सवाल यहाँ पर शामिल किए गए हैं, रिपोर्ट और सूचकांक के सवालों को शामिल किया गया, योजना और कार्यक्रम के सवालों को शामिल किया गया और साथ ही साथ कुछ विविध सवालों पर भी चर्चा होगा। कुछ सवाल दोस्तों यहाँ पर दिया गया है, जैसे पूछा जाए परीक्षा में कि ऑपरेशन आहट ये किससे संबंधित है, किसके द्वारा चलाया गया, तो इसका जवाब आप कैसे दे पाएंगे। ठीक है, नमस्ते योजना जो दोस्तों ये किससे संबंधित है, किसके द्वारा लॉन्च किया गया, प्रधानमंत्री विकास पहल योजना का संबंध किससे है, सारस परियोजना का संबंध किससे है, देश का पहला कार्बन न्यूट्रल फार्म जी हाँ दोस्तों ये कहां पर है, पहला ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का उद्घाटन कहां पे किया गया, उसका पुराना नाम क्या था, पहली पूर्ण डिजिटल साक्षर ग्राम पंचायत कौन सी है, ड्रोन नीति को मंजूरी देने वाला पहला राज्य कौन सा है। तो इस तरह के बहुत सारे सवाल आपसे आपकी परीक्षा में निश्चित रूप से पूछे जा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि आपकी तैयारी किस लेवल पर हो पाई और पूरे एक साल का करंट अफेयर का निचोड़ दोस्तों यहां पर आपको दिया जाएगा, तो आपके लिए और भी बेहतर होगा। ठीक है, याद रखेंगे STUDY91 के प्लेटफॉर्म से फाउंडेशन बैच लॉन्च किया गया। फाउंडेशन बैच दोस्तों जीरो लेवल से लेकर के एडवांस लेवल की तैयारी में आपकी मदद करता है। जी हाँ दोस्तों, अलग अलग विषय के लिए फाउंडेशन बैच है। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके आप संपर्क कर सकते हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पर, सोच समझकर दोस्तों आपको जवाब देना है। लिख रहा है लोकायुक्त विधेयक। जी हां दोस्तों, लोकायुक्त विधेयक 2022 पारित करने वाला पहला राज्य दोस्तों कौन सा है? तो याद रखेंगे पहला राज्य महाराष्ट्र। ठीक है, भारत में पहला राज्य महाराष्ट्र जिसने क्या किया है, लोकायुक्त विधेयक 2022 पास किया दोस्तों। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल। ठीक है, अगला देखिए, हाल ही में असम और किस राज्य की सरकार ने सीमा विवाद के समाधान प्रक्रिया को आगे बढ़ाने पर संयुक्त वक्तव्य पर हस्ताक्षर किया है? वैसे इसमें बहुत बड़ा योगदान रहा दोस्तों हमारे गृह मंत्री का। जी हाँ दोस्तों, गृह मंत्री अमित शाह जी चाहें तभी जाकर के दोस्तों ये विवाद समाप्त हो पाया। हुआ क्या था मैं आपको बताऊंगा। पूर्वोत्तर के जो राज्य है ना, पूर्वोत्तर के जो राज्य हैं उनके बीच में सीमा विवाद को लेकर के बड़ा जो है लड़ाई झगड़ा चलता है। ऐसे में यह लड़ाई चल रहा था असम और मिजोरम के बीच में। किसके बीच में दोस्तों? असम और मिजोरम के बीच में लड़ाई चल रहा था और असम और मिजोरम की सीमा लगभग एक सौ चौंसठ किलोमीटर की सीमा बनाती है दोस्तों ये दोनों की। ठीक है, तो इन दोनों के बीच में दोस्तों सीमा विवाद चल रहा था। वो सीमा विवाद दोस्तों सुलझ चुका है। किसकी मध्यस्थता में? तो अमित शाह जी की मध्यस्थता में। इस सवाल को भी आप याद रखेंगे। ठीक है, अगला लिख रहा है भारत की पहली बालिका पंचायत। जी हां दोस्तों, भारत की पहली बालिका पंचायत पहल ये किस राज्य में दोस्तों शुरू किया गया? तो याद रखेगा दोस्तों ये गुजरात राज्य में शुरू किया गया। और गुजरात में कहां पर दोस्तों? तो अभी तो राज्य पूछा, हो सकता है आपसे अंदर की बात भी पूछ ले, तो याद रखेगा कच्छ में, गुजरात के कच्छ जो जिला दोस्तों वहां पर पहली बालिका पंचायत देखने को मिली है। यह भी सवाल आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आगे बढ़िए। लिख रहा है यूपी सरकार ने किस जिले के चार वन गांवों को राजस्व गांव घोषित कर दिया है? जी हां दोस्तों, यूपी जिले में दोस्तों, अच्छा उत्तर प्रदेश में कुल, अगर हम उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं तो आपको पता होगा उत्तर प्रदेश में कुल कितने जिले हैं दोस्तों, तो याद रखेंगे कुल 75 जिले हैं। जी हाँ दोस्तों, 75 जिले हैं। उन 75 जिलों में से एक जिला ऐसा है कि उसके चार गांव को योगी आदित्यनाथ जी ने क्या कर दिया, राजस्व गांव घोषित कर दिया। और चार गांव किस जिले के हैं दोस्तों, याद रखेंगे बहराइच के। किसके दोस्तों, बहराइच। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार ने बहराइच जिले के, याद रखेगा, चार गांवों को क्या बना दिया, क्या घोषित कर दिया, राजस्व गांव घोषित कर दिया है। तो इस सवाल को भी याद रखेंगे, ठीक है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने राजस्थान की यात्रा के दौरान किसका उद्घाटन किया? गजब का सवाल भैया, किसका उद्घाटन किया राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने? कुल तीन उद्घाटन किया है। कितना उद्घाटन दोस्तों, याद रखेगा, द्रौपदी मुर्मू ने कुल तीन उद्घाटन किया। पहला दोस्तों, पहला उद्घाटन किया संविधान उद्यान बन रहा था। जी हां दोस्तों, ये संविधान उद्यान दोस्तों कहां बन रहा है, संविधान उद्यान ये बन रहा है दोस्तों राजस्थान में। दूसरा मयूर स्तंभ बन रहा है। जी हां दोस्तों, मयूर स्तंभ बन रहा है, ठीक है। तो संविधान उद्यान का उद्घाटन किया, मयूर स्तंभ का उद्घाटन किया, और तीसरा है राष्ट्रीय ध्वज पोस्ट। जी हां दोस्तों, राष्ट्रीय ध्वज पोस्ट। जी हां दोस्तों, इन तीन चीजों का दोस्तों उद्घाटन किया। साथ ही साथ दोस्तों एक चीज और याद रखेगा, साथ ही साथ याद रखेगा महात्मा गांधी, महात्मा गांधी और, और महाराणा प्रताप के मूर्ति का अनावरण भी किया, ठीक है। महाराणा प्रताप की मूर्ति का दोस्तों क्या किया गया दोस्तों, मूर्ति का अनावरण भी किया गया दोस्तों, अनावरण भी किया गया। ये सवाल भी याद रखेगा, किसके द्वारा, तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा किया गया, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है, परीक्षा में आ सकता है। पीएम कौशल को काम कार्यक्रम, देखिए पीएम मतलब हो गया प्रधानमंत्री, के हो गया मतलब यहां देखिए को लिखा पीएम कौशल को, यहां के फार काम, यहां के फार कार्यक्रम, ठीक है। तो पीएम कौशल को काम कार्यक्रम इसको कहा जाता था पीएम के के के, ठीक है। अब दोस्तों उसका नाम क्या कर दिया गया है, चेंज कर दिया गया, परिवर्तित कर दिया गया। तो नया नाम क्या रखा गया है, याद रखेगा, नया नाम रखा गया प्रधानमंत्री का विरासत संवर्धन। क्या रखा गया है, प्रधानमंत्री का विरासत, विरासत संवर्धन, संवर्धन, ठीक है। ये दोस्तों नया नाम रखा गया है। इसको शॉर्टकट में क्या कहेंगे दोस्तों, तो प्रधानमंत्री का हो गया पीएम हो गया, का विकास संवर्धन दोस्तों, विरासत संवर्धन, तो यहां पीएम विकास नाम रखा गया है। क्या रखा गया दोस्तों, पीएम विकास रखा गया है, ठीक है। और ये किस मंत्रालय के अधीन है दोस्तों, तो जो अल्पसंख्यक मंत्रालय है ये उसके अधीन कार्य कर रहा है। वर्तमान में भी दोस्तों ये किस मंत्रालय के अधीन काम करता है, तो अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय जो है उसके अधीन ये कार्य करता है। इस सवाल को भी यहां जोड़कर आप याद रखिएगा, ठीक है। किसके अधीन दोस्तों, अगर हम यही लिख दें किसके अधीन काम करता है, ठीक है, तो क्या बताएंगे, अल्पसंख्यक मंत्रालय के, ठीक है, अल्पसंख्यक मंत्रालय के अधीन दोस्तों ये है, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। समझ में आ रहा है ना आपको? अच्छे से दोस्तों एक एक सवाल को पढ़ते जाइए और देखिए परीक्षा में सवाल बनता कैसे है, ठीक है। लिख रहा देश का पहला कार्बन न्यूट्रल फार्म। जी हाँ दोस्तों, देश का पहला कार्बन न्यूट्रल फार्म। अभी हमने पीछे पढ़ा दोस्तों बालिका पंचायत। क्या पढ़ा दोस्तों? पहली बालिका पंचायत के बारे में पढ़ा, बालिका पंचायत के बारे में पढ़ा। और ये बालिका पंचायत कहाँ मिला देखने को दोस्तों? तो याद रखेगा कच्छ जिला गुजरात है कि नहीं, कच्छ मिला। कच्छ कहाँ है दोस्तों? आपके गुजरात में है, ये हमने पढ़ा, ठीक है। अभी जो आपसे पूछ रहा देश का पहला कार्बन न्यूट्रल फॉर्म दोस्तों कहां पर घोषित किया गया? तो ये घोषित किया गया दोस्तों केरल में। कहां पे किया गया घोषित इसे? ये देश का पहला कार्बन न्यूट्रल फार्म जो बन रहा दोस्तों ये कहां पे बन रहा है? ये केरल में बनाया जा रहा है, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। नवंबर 2022 में घोषित जैव विविधता विरासत स्थल कौन सा है? दोस्तों पहले मुझे बताइए भारत में अंतरराष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है। सवाल इंपॉर्टेंट है। अंतरराष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय जैव विविधता दिवस, विविधता दिवस ये कब मनाया जाता है दोस्तों? तो याद रखिएगा हर साल 22 मई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 22 मई को मनाया जाता है। अब देखिए सवाल क्या पूछा है कि नवंबर 2022 में घोषित जैव विविधता विरासत स्थल कौन सा है? तो दोस्तों तमिलनाडु में घोषित किया गया और उड़ीसा में, ठीक है। तो जो उड़ीसा वाला घोषित किया गया था उसका नाम था महेंद्रगिरी। क्या नाम था दोस्तों? महेंद्रगिरी का नाम सुना होगा, महेंद्रगिरी ये उड़ीसा में था, एक साथ घोषित हुआ था इसलिए दोनों बता रहा हूं। और तीसरा दोस्तों छत्तीसवां, तीसरा नहीं, कुल मिला के अब दोस्तों इसकी संख्या कितनी हो गई? 36 हो गया, ठीक है। तो ये 35वें नंबर पे था और जो 36वां नंबर था दोस्तों तमिलनाडु में घोषित किया गया है। अच्छा नाम है यार, अरिट्टा पट्टी नाम है। क्या नाम दोस्तों? अरिट्टा, अरिट्टा पट्टी नाम है दोस्तों। ये कहां पर है? ये आपके तमिलनाडु में है, तमिलनाडु में है, जो कि 36वां क्या है दोस्तों? जैव विरासत स्थल है, अब याद रखेंगे, ठीक है। इस प्रकार भारत में कुल कितने जैव विरासत स्थल हो गए? तो कुल 36 जैव विरासत स्थल हो चुके हैं, इसको याद रखेंगे, ठीक है। प्रधानमंत्री द्वारा पूर्वोत्तर के किस राज्य के पहले ग्रीन फील्ड हवाई अड्डे का उद्घाटन किया गया? पूर्वोत्तर का पहला ग्रीन फील्ड हवाई अड्डा है और इसका उद्घाटन आ, का किस राज्य में दोस्तों किया गया है? सवाल ये पूछ रहा है तो बताइएगा अरुणाचल प्रदेश में। जी हाँ दोस्तों, अरुणाचल, अरुणाचल प्रदेश में दोस्तों मोदी जी के द्वारा ये ग्रीन फील्ड हवाई अड्डे का उद्घाटन किया गया। इसका पुराना नाम क्या था दोस्तों? डोनी पोलो था। क्या नाम था? डोनी, डोनी पोलो हवाई अड्डा। क्या नाम था दोस्तों? पुराना नाम था डोनी पोलो हवाई अड्डा, ठीक है। देखिए मुझसे जितना बन पड़ रहा है, मुझे जितना भी लग रहा है कि आपके परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है, मैं समय निकालकर दोस्तों उतना सीरीज, उतने प्रश्न आपको देते चल रहा हूं, ठीक है। थोड़ा मेहनत कर लीजिए, मुझे लगता है आप ही नहीं मेहनत करने को तैयार हैं कि एक बार देख लें कि STUDY91 पे जो कंटेंट दिए जा रहे हैं वाकई में वो परीक्षा के लायक हैं, आने लायक हैं या नहीं है, ठीक है। आप जब 10 बार किताब को पढ़ेंगे ना तो फिल्टर करके जो मैटर निकलेगा, निचोड़ निकलेगा, वो यही निचोड़ निकलेगा, ये आप ध्यान दीजिएगा। और जो और बेकार तरह के सवाल होते हैं उस पर हम वैसे भी डिस्कशन नहीं कर रहे हैं, ठीक है।
चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। अगला लिख रहा है कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन। जी हाँ दोस्तों, श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन जिसको S P S P M R M कहते हैं, इसके तहत पूरा होने वाला देश का पहला क्लस्टर कौन सा बना? देखिए पहला क्लस्टर भी पूरा हुआ, इसलिए दोस्तों इंपॉर्टेंट है। इसका नाम रखा गया है एबॉक क्लस्टर। क्या रखा गया दोस्तों? एबॉक, एबॉक क्लस्टर। क्या रखा गया नाम दोस्तों? एबॉक क्लस्टर इसका नाम रखा गया, याद रखेंगे, ठीक है। और है कहां पर दोस्तों लोकेशन? तो दोस्तों अगर पूछ दे कहां पर है तब क्या बताएंगे? याद रखेगा ये है आपके आइजोल में। कहां पर है? आइजोल। और आइजोल राजधानी है दोस्तों कहां की? याद रखेगा मिजोरम की, ठीक है, मिजोरम की राजधानी है आइजोल, ठीक है। अभी हमने पीछे पढ़ा दोस्तों मिजोरम और असम के बीच में एक सौ चौंसठ दशमलव छह किलोमीटर की सीमा साझा करता है और सीमा विवाद चल रहा था असम राज्य के साथ, तो उसके उस पर भी हम लोगों ने सवाल देखा, ठीक है। केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री कौन है? गृह मंत्री, गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री दोनों अमित शाह जी हैं, याद रखेंगे, ठीक है। लिख रहा उन्होंने कहां पर देश में पहली बार हिंदी में एमबीबीएस के पाठ्यक्रम का शुभारंभ किया। जी हां दोस्तों, एमबीबीएस की जो पढ़ाई होती है डॉक्टरी की, वो हिंदी में हो पाएगी दोस्तों। और ये शुभारंभ दोस्तों कहां पे किया गया? याद रखेगा अभी तो मध्य प्रदेश में किया गया, ठीक है। मध्य प्रदेश की बात किया जाए, मध्य प्रदेश वही शहर है दोस्तों जिसने अपने पाठ्यक्रम में अभी हाल ही में दोस्तों एआई को भी शामिल किया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को अपने पाठ्यक्रम में शामिल करने वाला राज्य कौन सा है? तो क्या बताएंगे दोस्तों? याद रखेंगे मध्य प्रदेश राज्य, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा प्रधानमंत्री विकास पहल, जिसे हम पीएम डिवाइन के नाम से जानते हैं, ठीक है। यह योजना किससे संबंधित है दोस्तों? तो पीएम डिवाइन दोस्तों याद रखेगा यह पूर्वोत्तर के विकास से संबंधित योजना है। किसके विकास से? पूर्वोत्तर क्षेत्र क्षेत्र के विकास विकास से संबंधित यह योजना है दोस्तों, याद रखेगा, जिसमें पूर्वोत्तर के विकास की बात किया गया। पूर्वोत्तर मतलब भारत का पूर्वोत्तर, ठीक है। पीएम डिवाइन का नाम याद रखेंगे दोस्तों, बहुत अच्छा है, ठीक है, तो इसको याद रखेगा दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा है रासायनिक उर्वरकों के उपयोग को कम करने के लिए किस योजना की शुरुआत घोषणा किया गया? किसका उपयोग कम किया जा रहा है? रासायनिक उर्वरक का उपयोग कम करने की बात हो रहा है। और अगर रासायनिक उर्वरक का उपयोग कम होगा दोस्तों तो जो मृदा प्रदूषण होगा दोस्तों वो भी कम हो पाएगा। तो इसके लिए एक योजना आया दोस्तों जिसका नाम है पीएम प्रणाम योजना। कौन सा है दोस्तों? पीएम प्रणाम योजना। जी हाँ दोस्तों, पीएम प्रणाम योजना याद रखिएगा, पीएम पीएम प्रणाम योजना, ठीक है। ये दोस्तों किससे संबंधित है दोस्तों? याद रखेंगे ये रासायनिक उर्वरकों को कम करने से संबंधित है, क्योंकि अगर मृदा प्रदूषण बच पा रहा नहीं होगा दोस्तों, कम होगा तो मिट्टी दूषित नहीं होगी, और इसके लिए हम पीएम को प्रणाम करते हैं। इस तरह से आप याद रखेंगे, इस सवाल का उत्तर आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, करा देश की पहली पूर्ण डिजिटल साक्षर ग्राम पंचायत। जी हाँ दोस्तों, पूर्ण डिजिटल साक्षर ग्राम पंचायत दोस्तों कौन सा है? दोस्तों अभी हमने कुछ दिन पहले दोस्तों वीडियो पढ़ा था, तो पढ़ा था कि सभी गांव में दोस्तों लाइब्रेरी वाला, ठीक है, सभी ग्राम में पुस्तकालय खोलने वाला कौन सा था जिला दोस्तों? पुस्तकालय, तो हमने पढ़ा था जामताड़ा जिला। ये जामताड़ा जिला कहां पर दोस्तों याद रखेंगे आपके झारखंड में है, ठीक है। और सभी ग्राम पंचायत में पुस्तकालय खोलने वाला, सभी ग्राम पंचायत में पुस्तकालय खोलने वाला, ठीक है, पुस्तकालय खोलने वाला कौन था? तो हमने पढ़ा था पुस्तकालय खोलने वाला है पूर्णिया जिला था। पूर्णिया जिला दोस्तों ये बिहार में स्थित है, ठीक है। यहाँ लिख लीजिएगा पूर्णिया कहाँ पर है? बिहार में। और जामताड़ा कहाँ पर है? आपके झारखंड में, ठीक है। अभी जो पूछ रहा दोस्तों पूर्ण डिजिटल साक्षर ग्राम पंचायत की बात कर रहा है, और ये कहां पर दोस्तों आपने सुना होगा पुल्लम पारा एक जगह का नाम है, पुल्लम पारा। क्या नाम है? पुल्लम पारा। ये पुल्लम पारा कहाँ भैया? केरल में है। वो दोस्तों क्या है दोस्तों? पूर्ण पूर्ण डिजिटल साक्षर ग्राम पंचायत है, ठीक है। और हमने पीछे ये भी पढ़ा बालिका पंचायत कहाँ पे दोस्तों, ठीक है, बालिका पंचायत के बारे में पढ़ा, ठीक है। तो याद रखेंगे बालिका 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 पंचायत, ये बालिका पंचायत कहाँ देखने को मिला है? तो याद रखेगा कच्छ में मिला है। कच्छ कहां पर दोस्तों? गुजरात में, ठीक है। इस तरह से जब आप सीक्वेंस में याद करते हैं और चीजों को कोरिलेट करके एक दूसरे से संबंध बना बनाकर याद करते हैं तो ज्यादा से ज्यादा फैक्ट आपको याद होगा, याद रखेगा, ठीक है। महिला सशक्तिकरण एवं मासिक धर्म स्वच्छता से संबंधित सारस नामक पहल दोस्तों शुरू किया गया है। ये सारस नामक पहल किसके द्वारा स्टार्ट किया गया है? तो जो इजराइल का दूतावास था, जी हाँ दोस्तों याद रखेगा, इजराइल इजराइल का दूतावास जो था दोस्तों उसने इस सारस पहल को स्टार्ट किया है, ठीक है। दूतावास ने कहां पर स्टार्ट किया दोस्तों ये भी पूछ सकता है, कहां पर, तो अगर लोकेशन पूछेगा तो बताएगा गाजियाबाद में। कहां पर दोस्तों? गाजियाबाद में इसे स्टार्ट किया गया। इसी के साथ साथ दोस्तों और ये याद रखेगा, एक खुशी फाउंडेशन है, खुशी फाउंडेशन ने भी दोस्तों अपना योगदान इस सारस पहल में रखा, ठीक है। वैसे जिन्हें नहीं पता होगा उन्हें जो है अली के सारस की याद आ जाएगी तो फिर गड़बड़ हो जाएगा, कानपुर वाले सारस की कि रायबरेली गया फिर कानपुर गया, नहीं उस सारस की बात यहाँ नहीं हो रही है। यहाँ जो सारस पहल है दोस्तों ये इजरायली दूतावास के द्वारा स्टार्ट किया गया दोस्तों, एक पहल स्टार्ट किया गया जिसमें जो महिलाओं का मासिक धर्म आता है, ठीक है, उसमें लोगों को जागरूक किया जाएगा, उनको मदद किया जाएगा, ठीक है। ये था यहाँ पे, ये अलग चीज है, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा देश का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश। जी हां दोस्तों, स्वच्छ सुजल प्रदेश किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश को घोषित किया गया? देखिए सवाल आएगा ना तो मैं बताऊं आपके दिमाग में क्या क्या आ सकता है। सोचेंगे चाहे उत्तर प्रदेश होगा, फिर सोचेंगे नहीं यार स्मार्ट सिटी इंदौर है तो मध्य प्रदेश हो सकता है, फिर सोचेंगे हमने पढ़ा था हर घर जल कनेक्शन वाली बात तो गोवा पढ़ा था, सब उत्तर गलत हो जाएगा, ठीक है। बहुत ध्यान से सुनिएगा, देश का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश दोस्तों यह अंडमान निकोबार है। कौन सा दोस्तों? अंडमान, अंडमान निकोबार। जी हाँ दोस्तों याद रखेंगे, आप एडिट कर लीजिए अगर आपके दिमाग में कुछ चल रहा है, ठीक है, क्योंकि गोवा तब चुनिएगा जब आपको क्या पूछेगा, हर घर नल पूछेगा, तब आप गोवा बताएगा, ठीक है। और उत्तर प्रदेश कब पूछेंगे दोस्तों, जब जल जीवन मिशन की बात करेगा तब करिएगा, या फिर अमृत सरोवर की बात करेगा तब करिएगा। तो जहां जो है उसको याद करिए, ठीक है, ऐसा नहीं कि कुछ भी अपने मन से उठा के जोड़ दिया, ठीक है। जब आपसे स्वच्छ सुजल प्रदेश की बात करें तब आप क्या बताएंगे दोस्तों, तब आप अंडमान निकोबार की बात करिएगा, ठीक है। केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा स्वीकृत एक नई केंद्र प्रायोजित योजना कौन सी? ये तो थोड़ा सा डिफिकल्ट सवाल हो गया, अरे किससे संबंधित योजना कुछ तो बताना चाहिए, ठीक है। तो अगर हम जहां तक मुझे आ रहा है जो मैंने क्वेश्चन छांट के रखा था, तो शिक्षा से संबंधित दोस्तों ये योजना है, शिक्षा से संबंधित योजना है, इसका नाम है दोस्तों पीएम श्री। क्या नाम है दोस्तों? इस योजना का नाम है पीएम श्री। जी हाँ दोस्तों, इस पीएम श्री योजना में आप तो समझ ही रहे होंगे दोस्तों, शिक्षा से संबंधित योजना है, पीएम श्री इसका नाम है, जिसमें रखा गया जो श्री है ना, श्री कैसे लिखते हैं, S H R double E यही लिखते हैं ना, ठीक है, या आर आई लिखते हैं। तो याद रखेगा ये जो श्री है इसका अपना मायना है क्या, स्कूल फॉर राइजिंग इंडिया, ठीक है। क्या नाम रखा गया दोस्तों, PM school for rising India दोस्तों, राइजिंग इंडिया, ठीक है, राइजिंग इंडिया याद रखेगा। मुझे लगता है यहाँ पीएम श्री में आई उन लोगों ने लिया है, ठीक है, यहाँ पीएम श्री में ई ना लेकर के आई लिया होगा, तभी राइजिंग आई फॉर इंडिया हो जाएगा, ठीक है। तो इसको भी याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन अब प्रधानमंत्री जनधन योजना जो चल रही थी, ठीक है, वही कि जितने भी लोग भारतीय लोग हैं उनका बैंक में अकाउंट होना चाहिए, ठीक है। तो जनधन योजना पीएमजेडीवाई ने सफलता सफल कार्यान्वयन के लिए कितने वर्ष दोस्तों भी पूर्ण कर लिया, तो अपना आठ वर्ष दोस्तों इसने पूर्ण कर लिया। क्या आपको याद है दोस्तों कि इस योजना को कब लॉन्च किया गया था? तो जब मोदी जी प्रधानमंत्री बने थे दोस्तों, पंद्रह पंद्रह लाख देने के लिए कहे थे, तभी इस योजना को लाया गया था। 28 अगस्त 2014 को मई में चुनाव हुआ था, मई में प्रधानमंत्री बने थे और अगस्त में दोस्तों इस योजना की घोषणा की गई थी। तो 14 से लेकर के 24 तो हुआ नहीं, अभी 22 में दोस्तों इस योजना के 8 साल पूरे हुए हैं, तो इस सवाल को भी आप याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा है नीति आयोग के सहयोग से अटल टिंकरिंग लैब स्थापित करने वाला, जी हां दोस्तों अटल टिंकरिंग लैब स्थापित करने वाला पहला राज्य केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो याद रखें दोस्तों ये अटल टिंकरिंग लैब कहां पे लग रहा है दोस्तों, ये जम्मू कश्मीर में दोस्तों अटल टिंकरिंग लैब स्थापित किया जा रहा है, तो ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। ये नीति आयोग के सहयोग से स्थापित किया जा रहा है, ये भी याद रखेगा। नीति आयोग की स्थापना अगर आपसे पूछ दे दोस्तों तो क्या बताएंगे, एक जनवरी 2015 को दोस्तों इसकी स्थापना हुआ था। National institution for transforming India ये इसका फुल फॉर्म है, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। लिख रहा है देश की पहली शिक्षा टाउनशिप का निर्माण दोस्तों कहां किया जा रहा है? जी हां दोस्तों शिक्षा टाउनशिप की बात कर रहा दोस्तों, ये पहली शिक्षा टाउनशिप दोस्तों जो बनाई जा रही है ये कहां पर बन रहा है दोस्तों, ये आपके उत्तर प्रदेश में बन रहा है। लेकिन अगर यहीं आपसे दोस्तों दूसरा सवाल पूछ देता कि शिक्षक विश्वविद्यालय दोस्तों कहां पे खोला जा रहा है, शिक्षक विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय दोस्तों कहां पे खोला जा रहा है, तब आप क्या बताते, नई दिल्ली में। जी हां दोस्तों नई दिल्ली में शिक्षक विश्वविद्यालय खोला जा रहा है। एक सहकारिता विश्वविद्यालय भी खुल रहा है, क्या खुल रहा है दोस्तों, सहकारिता सहकारिता विश्वविद्यालय, यह भी कहां खुल रहा है दोस्तों, यह भी आपके नई दिल्ली में खुल रहा है। लेकिन जो शिक्षा टाउनशिप है दोस्तों ये कहां पर बनाया जा रहा है दोस्तों, तो उत्तर प्रदेश में बन रहा है, ठीक है। लिख रहा है किस राज्य सरकार ने सौर ऊर्जा नीति 2022 का मसौदा दोस्तों पेश किया है। सौर ऊर्जा नीति का मसौदा दोस्तों किसने पेश किया है, तो याद रखेंगे अभी तो फिलहाल यह उत्तर प्रदेश ने पेश किया, वैसे बहुत सारे राज्यों ने धीरे धीरे पेश किया, उत्तर प्रदेश ने भी दिया, गुजरात में भी दिया, ठीक है, बहुत सारे ने दिया। तो उत्तर प्रदेश ने दोस्तों ये मसौदा पेश किया था, ठीक है। और वर्ष 2026-27 तक याद नहीं आ रहा है, कुछ 2000 समथिंग मेगावाट की बात हो रहा था, ठीक है, कि उतना उत्पादन ये कर लेंगे, ठीक है। तो फिलहाल इसको याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा भारत का पहला हर घर जल प्रमाणित राज्य कौन सा? यही आपके मन में कंफ्यूजन था ना, हर घर जल प्रमाणित राज्य। जब आपसे हर घर, देखिए पीछे जो आपसे पूछा था ना, वह पूछा था स्वच्छ सुजल। क्या पूछा था? स्वच्छ सुजल, ठीक है, स्वच्छ सुजल। तो जब स्वच्छ सुजल पूछे तब आपने जवाब क्या दिया दोस्तों? अंडमान निकोबार जवाब दिया, ठीक है। जब आपसे स्वच्छ सुजल प्रदेश के बारे में पूछा तब, ठीक है, तो याद रखिएगा ये था। अभी आपसे क्या पूछ रहा है, पहला हर घर जल प्रमाणित राज्य दोस्तों कौन सा बन गया है? तब आप क्या बताएंगे? तब आप बताएगा दोस्तों गोवा। तब आप क्या बताएंगे? जब आपसे हर घर जल प्रमाणित की बात करेगा तब आप क्या बताएंगे दोस्तों? गोवा बताएगा, ठीक है। वहीं दोस्तों एक सवाल और पूछ सकता है, मान लीजिए पूछ दिया हर घर जल प्रमाणित केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, तब आप क्या बताएंगे? अभी तो आपसे राज्य पूछा तो राज्य पूछा तो गोवा बता दिया, और अगर केंद्र शासित पूछेगा तब क्या बताएंगे? तब बताएगा दोस्तों दादरा, दादरा एवं नगर हवेली, ठीक है, नागर हवेली, दादरा एवं नागर हवेली होता है, नगर नहीं, ठीक है, दादरा एवं नागर, नागर, नागर हवेली। कब दोस्तों? जब आपसे क्या पूछेगा? जब आपसे पूछेगा पहला हर घर जल प्रमाणित केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, तब आप ये बताइएगा, ठीक है। ये आप ध्यान दीजिएगा। आपको ये भी पता होगा कि दादरा नगर हवेली में दमन दीव का विलय कर दिया गया, तो ये पूरा इसका लंबा चौड़ा नाम हो गया है दादरा एवं नगर हवेली और दमन एवं दीव, ठीक है, इतना बड़ा नाम हो गया तो मुझे लिखने का आवश्यकता नहीं, आप समझदार है, समझ जाइए, ठीक है। आगे बढ़िए, एक सवाल और दे सकता है, भारत का पहला, सुनिएगा, भारत का पहला हर घर जल प्रमाणित जिला। देखिए यहां पे जो सवाल था वो तो राज्य का था, यहां जो सवाल है केंद्र शासित प्रदेश का, और यहां जो सवाल है ये किसका है दोस्तों? जिला का है। तो जब जिला की बात करेगा ना तब आप बताएगा दोस्तों बुरहानपुर जिला है। कौन सा है दोस्तों? बुरहानपुर जिला। और आपको तो पता होगा दोस्तों बुरहानपुर जिला है कहां पर? ये आपके, सॉरी उत्तर प्रदेश नहीं भाई, मध्य प्रदेश, ठीक है, उत्तर प्रदेश में कहां से आ जाएगा बुरहानपुर, ठीक है, मध्य प्रदेश में दोस्तों बुरहानपुर जिला याद रखेंगे, तब आ जाएगा मध्य प्रदेश का नाम। जब आपसे जिला पूछेगा तब, जब जिला पूछेगा तब, ठीक है। लिख रहा है नमस्ते योजना। जी हाँ दोस्तों, ये बताइए, बहुत अच्छा सवाल है। नमस्ते योजना का संबंध दोस्तों ये किससे है, आपको बता रहा है नमस्ते योजना, ठीक है। तो आप याद रखिएगा, आजकल अगर मैं अपने भाषा में बताऊं तो हो क्या रहा है दोस्तों कि मशीनों का इस्तेमाल दोस्तों ज्यादा हो गया है। आप देखिए अब मनरेगा वगैरह में दोस्तों बुलडो, अब मनरेगा ये तो है कि लोगों से काम करवाया जा रहा है, अगर मनरेगा नहीं होता तो शायद मुझे लगता है कि मशीनों का एकदम बोलबाला होता, ठीक है। तो आप देख रहे हैं कि दोस्तों शहरों में जो मशीनीकृत काम हो रहे हैं दोस्तों, मशीनीकृत सफाई हो रहा है, उसको दोस्तों नमस्ते योजना के तहत रखा गया, ठीक है। तो सीधे सीधे क्या करना दोस्तों, शहरों में, शहरों में जो मशीनीकृत सफाई हो रहा है, मशीनीकृत, यहां दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मशीनीकृत सफाई हो रहा है, उसे दोस्तों इस नमस्ते योजना के तहत रखा गया। क्योंकि शहरों की बात कर रहा है तो दोस्तों ये किस मंत्रालय से संबंधित हो जाएगा, तो याद रखेगा शहरी एवं आवास विकास मंत्रालय, शहरी एवं आवास विकास मंत्रालय, ठीक है, याद रखेगा ये उसके तहत काम करता है, नमस्ते योजना है, ठीक है, इसे आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। याद रखेगा STUDY91 के प्लेटफॉर्म से बहुत सारी किताबें लॉन्च की गई, मौका दीजिए एक बार STUDY91 को और देखिए इन किताबों को लेकर के बहुत शानदार कंटेंट दोस्तों रखे गए, परचेज करेंगे तो निश्चित रूप से खुशी मिलेगी, ठीक है। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है जिससे आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, बाकी वेबसाइट, एप्लीकेशन, हर जगह किताब लिस्ट कर दी गई है, तो वहां से आप इन किताबों को ले सकते हैं, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा है स्माइल योजना। जी हाँ दोस्तों, स्माइल योजना किन व्यक्तियों के पुनर्वास से संबंधित, पुनर्वास मतलब उनको लौटाया जाएगा, ठीक है, लौटाया जाएगा मतलब जहां पहले थे वहां, पुनर्वास उसी को कहा जाता है, भटक गए हो कहीं और चले गए उनके लिए, ठीक है। तो इसमें खास करके ये जो स्माइल योजना है ना, ये दो लोगों के लिए चुनी गई है। पहला जो ट्रांसजेंडर होंगे दोस्तों, किसके लिए दोस्तों, जो ट्रांसजेंडर होंगे, ठीक है, तो उनको एक बार पुनः जीवन जीने का मौका देगा। स्माइल मतलब उनके चेहरे पे खुशी आ जाए, ठीक है, तो याद रखेगा स्माइल योजना उनके लिए है। दूसरा दोस्तों, ऐसे बच्चे, बूढ़े या व्यक्ति कोई भी हो जो भिक्षावृत्ति में लगा हुआ है, ठीक है, भीख मांगने में जो लगा हुआ है दोस्तों, याद रखेंगे भीख मांगने में, भीख भीख मांगने में जो लगे हुए लोग हैं, ठीक है, मांगने मांगने वालों पर, ठीक है, तो याद रखिएगा दो लोगों को दोस्तों वापस अपनी जिंदगी में वापस लौटाने के लिए स्माइल योजना को लाया गया। किसने लाया दोस्तों, तो याद रखिएगा ये लाया गया है, नहीं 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 नहीं, किसने लाया है, अरे डॉक्टर वीरेंद्र कुमार मंत्री है भाई, सहकारिता नहीं, सहकारिता में तो गृह मंत्री हो जाएंगे। हम्म, हम्म, हम्म। देखिए डॉक्टर वीरेंद्र कुमार मंत्री हैं, बहुत सामाजिक करके नाम है उसको मंत्रालय का, ठीक है, वीरेंद्र कुमार मंत्री हैं, ठीक है, अभी याद आ जाएगा मुझे तो मैं बता दूंगा, ठीक है, तो मंत्री हैं, ठीक है, जिनके तहत दोस्तों इस स्माइल योजना को लाया गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा नई शिक्षा नीति 2020 को पूर्व प्राथमिक स्तर पर लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया। जी हाँ दोस्तों, ये प्री प्राइमरी स्तर पर दोस्तों इसको किसने लागू किया है, तो याद रखेंगे उत्तराखंड राज्य ने दोस्तों इसे प्री प्राइमरी स्तर पर लागू किया है, इसे आप याद रखेंगे। जो नई शिक्षा नीति आया है इसको प्री प्राइमरी लेवल पे लॉन्च किया है, याद रखेंगे, ठीक है। निर्माण श्रमिकों के कौशल प्रशिक्षण, निर्माण श्रमिकों के कौशल प्रशिक्षण के लिए किस परियोजना का अभी शुभारंभ किया गया कि उनके अंदर कौशल विकसित हो जाए, तो यहां पर एक परियोजना लाया गया दोस्तों, निपुण उसका नाम है, ठीक है, कौन सी है दोस्तों, निपुण परियोजना का शुभारंभ किया गया, ठीक है। निपुण परियोजना करेगी क्या दोस्तों, तो जो निर्माण करने वाले श्रमिक हैं उनको और भी ज्यादा कौशल बढ़ाएगी, उनकी स्किल बढ़ाएगी, उनको और भी ज्यादा निपुण बनाएगी, ठीक है। सामाजिक एवं अधिकारिता मंत्रालय, देखिए याद आ गया, सामाजिक अधिकारिता मंत्रालय, सामाजिक एवं अधिकारिता मंत्रालय, ठीक है, आता रहता है दिमाग में, देखिए बातें चलती रहती हैं, बहुत सारे सवाल भरे पड़े, क्या किया जाए, उसी में सब दबे पड़े हैं। हाँ, लिख रहा है ड्रोन नीति। जी हाँ दोस्तों, ड्रोन नीति को मंजूरी देने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया? ये सवाल दोस्तों बड़ा विकट वाला सवाल है। मैं आपको बता दूं, जब जब ये सवाल आता है ना, तो कभी बेंगलुरु उत्तर देखने को मिलता है, कभी उत्तराखंड देखने को मिलता है, कभी ग्वालियर देखने को मिलता है, तो मैं बड़ा कंफ्यूज हो गया। जब ये सवाल मेरे पास आया तो मैंने सोचा कि यार इसका उत्तर पहले ढूंढा जाए, मेरे मन में इतना सवाल क्यों है। तो जब मैंने अपने सवाल को ढूंढना शुरू किया तो पता चला कि हर जगह बातें अलग थी। जैसे एग्जाम्पल देता हूं आपको, बातें क्यों अलग थी। जो मेरे मन में ग्वालियर वाला सवाल उठ रहा था, ग्वालियर वाला सवाल कि ग्वालियर है क्या, इसका उत्तर ग्वालियर यानी एमपी। याद रखेगा ग्वालियर में ना ड्रोन स्कूल खोला जा रहा है। क्या खोला जा रहा है? Drone school. और ये ड्रोन स्कूल दोस्तों कुल पांच जगह खोला जा रहा है। ग्वालियर में भी खुल रहा है, जबलपुर में भी खुल रहा है, सतना में खुल रहा है, भोपाल में खुल रहा है। तो दोस्तों कई जगह खुल रहा है। तो ऐसे में ये ड्रोन स्कूल वाली बात हो गई। अच्छा दोस्तों, इसके बाद आ गया दोस्तों हमारे दिमाग में बेंगलुरु क्यों चल रहा था। बेंगलुरु क्यों चल रहा था? क्योंकि दोस्तों बेंगलुरु ने भी क्या किया दोस्तों, ड्रोन सर्विस स्टार्ट किया। वो बड़ी सिटी है तो वहां पे दोस्तों ड्रोन सर्विस दिया गया। अब दोस्तों जो यहां सवाल पूछ रहा है ना, ये कह रहा है ड्रोन नीति को मंजूरी दे दिया गया। एक एक जैसे अभी हमारे यहां पर गाड़ी घोड़ा चलता है तो उसकी अपनी पॉलिसी है, शिक्षा की अपनी पॉलिसी है, स्वास्थ्य की अपनी पॉलिसी है। तो दोस्तों इतना समय इनके पास था कि इन्होंने ड्रोन से संबंधित पॉलिसी तैयार कर दिया और ये पॉलिसी बनाया हिमाचल प्रदेश ने, ठीक है। तब आपका उत्तर दोस्तों यहां चेंज हो जाएगा। अब जिन बच्चों को पता होगा यहां पॉलिसी की बात हो रही है तभी वो बता पाएंगे, ठीक है। तो याद रखेंगे दोस्तों हिमाचल क्या, ठीक है, हिमाचल। कब दोस्तों? जब आपसे पॉलिसी के बारे में पूछेगा तब, जब आपसे पॉलिसी पूछेगा तब आपका जवाब क्या होगा दोस्तों? हिमाचल प्रदेश दीजिएगा, अन्यथा बार बार आप परेशान रहेंगे और उत्तर बार बार गलत करेंगे, ठीक है। और ये पॉलिसी अभी 2022 में बनी भी है, ठीक है। लिख रहा है जैव विविधता नीति जारी करने वाला सार्वजनिक क्षेत्र का पहला उपक्रम कौन सा है? तो बताया था दोस्तों ये तो मैं पिछली क्लास में, एनटीपीसी है, नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन जो है, ये जैव विविधता नीति पेश करने वाला ये गवर्नमेंट अंडरटेकिंग का है दोस्तों एनटीपीसी, जिसका नाम है नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन, ठीक है। लिख रहा है किस योजना को लोक प्रशासन में, जी हां दोस्तों, लोक प्रशासन में उत्कृष्टता हेतु प्रधानमंत्री पुरस्कार दिया गया दोस्तों। ये किसे दिया गया दोस्तों? तो उड़ान एक योजना चल रहा था दोस्तों, उड़ान योजना चल रहा था जिसमें उन्होंने पढ़ा था उड़े देश का आम नागरिक, ठीक है, उड़े देश का देश का आम नागरिक, जी हां दोस्तों, उड़े देश का आम नागरिक जो उड़ान योजना दोस्तों, उसे प्रधानमंत्री पुरस्कार अभी दिया गया। लोक प्रशासन में उत्कृष्टता के लिए 2020 में यह पुरस्कार दिया गया, ठीक है, इसको याद रखेंगे। आगे बढ़िए, लिख रहा है कौन सा जिला आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, जी हां दोस्तों, आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना से सेहत नहीं, सेहत नहीं, आ, योजना योजना के तहत होना चाहिए, ठीक है, योजना के तहत 100% घरों को कवर करने वाला भारत का पहला जिला। अब देखिए यहीं पे रुकना आपको दोस्तों, आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, ये वही योजना दोस्तों जिसमें स्वास्थ्य बीमा दिया जा रहा था, याद है आपको, स्वास्थ्य स्वास्थ्य बीमा दिया जा रहा था। और एक परिवार में दोस्तों कितने लाख रुपए का बीमा, तो 5 लाख रुपए तक का इलाज दोस्तों फ्री था। और पहला ऐसा जिला कौन सा है जो शत प्रतिशत कवर कर रहा है दोस्तों, तो वो जिला है दोस्तों सांबा जिला। कौन सा दोस्तों? अरे वो सांबा, ठीक है, तो सांबा जिला है। ये सांबा जिला है कहां पर दोस्तों? तो याद रखेंगे जम्मू कश्मीर में है सांबा जिला, इसे भी आप याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए, प्रवासी श्रमिकों की आवाजाही पर नजर रखने के लिए कौन से श्रमिक दोस्तों? जो प्रवासी श्रमिक है, मतलब जो अपने राज्य को छोड़ करके किसी अन्य राज्य में अपनी सर्विस दे रहे हो, काम कर रहे हो, उनकी बात कर रहे हैं। तो प्रवासी श्रमिकों को आवाजाही पर नजर रखने हेतु किस प्रणाली को विकसित किया गया? तो महाराष्ट्र के द्वारा दोस्तों माइग्रेशन ट्रैकिंग प्रणाली आई है, एमटीएस बोलते हैं, ठीक है, ठीक है। एमटीएस का फुल फॉर्म क्या है? माइग्रेशन। माइग्रेशन माने तो जान ही रहे हैं दोस्तों, माइग्रेशन का तात्पर्य होता है प्रवासी, ठीक है, माइग्रेशन, ठीक है। और टी माने क्या हो जाता है दोस्तों? तो याद रखेगा ट्रैकिंग, उनको ट्रैक किया जाएगा। देखिए आवाजाही पर नजर रखने की बात कर रहा ना, तो इसीलिए ट्रैकिंग, और यस फॉर क्या हो जाएगा दोस्तों? सिस्टम, ठीक है। तो याद रखेंगे दोस्तों ये किसने बनाया दोस्तों? तो महाराष्ट्र ने बनाया। किसने बनाया है? महाराष्ट्र ने बनाया। और आपको बता दूं किस लिए बनाया गया, तो याद रखेगा ये इसलिए बनाया गया कि जो प्रवासी श्रमिक है उन पर भी नजर रखी जा सके, प्लस दोस्तों जो प्रवासी महिलाएं हैं जो गर्भवती हैं उनको दोस्तों कुछ लाभ भी दिया जा सके, इसका उद्देश्य यह भी रहा, तो इसको भी याद रखेंगे, ठीक है। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने किस सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम की शुरुआत किया? ठीक है, मनसुख मांडविया याद रखेगा दोस्तों, अभी हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं। क्या है दोस्तों? ये हमारे वर्तमान में स्वास्थ्य मंत्री हैं, ठीक है। और आपसे पूछ क्या रहा दोस्तों कि इन्होंने सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम की शुरुआत किया, उस टीकाकरण का, का नाम क्या था दोस्तों? तो याद रखेगा इसका नाम था सघन मिशन इंद्रधनुष। क्या नाम था दोस्तों? मिशन इंद्रधनुष, ठीक है। और मिशन इंद्रधनुष 4.0 वर्जन लॉन्च किया गया। और मिशन इंद्रधनुष में याद रखेगा कि कई सारे रोगों के लिए दोस्तों यहाँ पर टीका अवेलेबल है। अगर हम बात करें दोस्तों पहली बार इस मिशन इंद्रधनुष को कब लॉन्च किया गया था, तो दोस्तों जब मोदी जी प्रधानमंत्री बने थे उसी कार्यकाल में हुआ था दोस्तों। 25 दिसंबर 2014 को पहली बार, 25 दिसंबर 2014 को पहली बार यह मिशन इंद्रधनुष लॉन्च किया गया था। अब इसका दोस्तों चौथा वर्जन आ चुका है, यह भी याद रखेगा। ये कई सारे ऐसे रोग हैं दोस्तों जिनसे संबंधित एक साथ टीकाकरण होता है मिशन इंद्रधनुष में, ठीक है। जल मेट्रो परियोजना वाला भारत का पहला शहर कौन हो गया? तो दोस्तों कोची शहर है जहां जल मेट्रो परियोजना चल रही है। बाकी अगर अंडर वाटर मेट्रो की बात करेंगे, अंडर वाटर मेट्रो, जी हां दोस्तों अंडर वाटर मेट्रो की बात करेंगे दोस्तों, तो अंडर वाटर मेट्रो अभी कोलकाता में चलाई गई, आपको पता होगा, ठीक है। पानी के अंदर दोस्तों ये मेट्रो सर्विस दिया जा रहा है। और ये जल मेट्रो दोस्तों ये अलग है, ये आपके कोची से संबंधित है, कोची केरल में है, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा किस राज्य सरकार ने स्टूडेंट Startup and innovation policy 2.0, 2.0 तो भूल गया मैं लॉन्च करना, ठीक है। तो इसने लॉन्च किया दोस्तों। तो ये स्टार्टअप इनोवेशन पॉलिसी दोस्तों याद रखेगा एक गुजरात ने लॉन्च किया, ठीक है। अभी हाल ही में दोस्तों एक आंकड़ा और भी आया था कि भारत में कुल कितने स्टार्टअप हैं दोस्तों, भारत में कुल कुल स्टार्टअप की संख्या कितनी है दोस्तों, स्टार्टअप की संख्या कितनी है, तो याद रखिएगा बानवे हजार छह सौ तिरासी। कितना है दोस्तों, बानवे हजार छह सौ तिरासी स्टार्टअप हो चुके हैं भारत में। इस सवाल को भी याद रखेंगे, पिछली क्लास में हम लोगों ने चर्चा किया था, ठीक है। तब बताया भी था कि अगर नहीं आंकड़ा याद होता है तो लगभग बानवे हजार आप याद रख लेना, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आगे आइए, अगला लिख रहा है स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण। जी हाँ दोस्तों, स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण यानी एसएसजी 2022 की रिपोर्ट को किसके द्वारा पूर्ण किया गया? क्या लिख रहा है दोस्तों, किसके द्वारा पूर्ण किया गया, किसके द्वारा पूरा पूरा किया गया? तो इसको पूरा किया गया पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के द्वारा, ठीक है। पेयजल पेयजल एवं स्वच्छता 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 विभाग के द्वारा दोस्तों पूरा किया गया। चलो मान लो पूरा हो भी गया तो अब इससे क्या पता चलेगा, तो भैया यहाँ पे चुना गया बड़े राज्यों की श्रेणी में कुल तीन राज्यों का चुनाव किया गया, ठीक है। बड़े राज्यों की बड़े राज्यों की श्रेणी में दोस्तों, श्रेणी में तीन राज्यों का यहाँ पे चुनाव किया गया। नंबर वन पर सर कौन रहा यहाँ पर, तो नंबर वन पर रहा दोस्तों तेलंगाना राज्य, ठीक है। सर तेलंगाना बड़ा राज्य है, हाँ भाई चुनाव हुआ है, ठीक है। तो याद रखेगा जो स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण हुआ 2022 में दोस्तों तेलंगाना दोस्तों शीर्ष पर है, आप याद रखेंगे। नंबर दो पर दोस्तों हरियाणा का नाम आता है, तेलंगाना, हरियाणा, हरियाणा, ठीक है, हरियाणा। और तीसरे नंबर पे आता है दोस्तों तमिलनाडु, ठीक है। किसका नाम आता है, तमिलनाडु का नाम आता है। ये तीनों को आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला लिख रहा है भारत का सबसे स्वच्छ शहर दोस्तों किसे घोषित किया गया है, तो लगातार सातवीं बार, याद रखेगा लगातार सातवीं बार दोस्तों, सातवीं बार इंदौर दोस्तों फिर से टॉप पर आ गया है। इंदौर कौन आया दोस्तों टॉप पर, याद रखेंगे इंदौर जो शहर है मध्य प्रदेश का, एमपी का, ये दोस्तों लगातार सातवीं बार दोस्तों सबसे स्वच्छ शहर चुना गया है। Seven star rating, five star rating है दोस्तों। हम थ्री स्टार रेटिंग शहरों को ढूंढते हैं, या ऑलरेडी सेवन स्टार या फाइव स्टार, बताइए सेवन स्टार रेटिंग है ना, सेवन स्टार रेटिंग है, हाँ याद रखेगा। तो एकदम पूरा कचरा मुक्त शहर है दोस्तों, बेहतरीन शहर है, साफ सफाई के मामले में इसका कोई टक्कर ही नहीं, ठीक है। तो याद रखेंगे स्वच्छ शहरों की राष्ट्रीय रैंकिंग में जो एक लाख से दस लाख की जनसंख्या अगर उसकी बात किया जाए तो, ठीक है, लिख रहा है शीर्ष तीन स्थान पर दोस्तों कौन से शहर है, यहां राज्यों की बात नहीं हो रही दोस्तों, डायरेक्ट आपको शहर बताना कि कौन सा है, ठीक है। तो याद रखेगा दोस्तों यहां नंबर एक पर रखा गया दोस्तों तिरुपति को, तिरुपति बालाजी का नाम सुना है ना, एक लाख से दस लाख वाले में सबसे स्वच्छ शहर उसे चुना गया है। दो नंबर पे दोस्तों याद रखेगा मदुरई को चुना गया है, मदुरई को चुना, नहीं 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 मदुरई नहीं, मैसूर है, मैसूर है ना भाई, मैसूर को चुना गया है, हाँ मैसूर को चुना गया है। और तब जाके दोस्तों हमारी राजधानी दिल्ली का नाम आता है, ठीक है, दिल्ली का नाम आता है। जो दिल्ली है दोस्तों ये तीसरा सबसे स्वच्छ शहर चुना गया है। एक लाख से दस लाख की जनसंख्या पर अगर देखेंगे स्वच्छ शहरों की रैंकिंग, तब दोस्तों इनका नाम आएगा, ठीक है। लिख रहा है एक लाख से अधिक की जनसंख्या की श्रेणी में किन शहरों को तीन शीर्ष स्थान पर रखा गया दोस्तों, तब यहां पर दोस्तों याद रखेगा अगर यहां इस वाले आंकड़े पर आएंगे तो पहला स्थान दोस्तों किसको रखा दिया गया है, इंदौर को दिया गया। जी हाँ दोस्तों, वैसे भी इंदौर दोस्तों तो सात बार से दोस्तों लगातार टॉप पे चला आ रहा है, तो इससे स्वच्छ तो कोई है ही नहीं, तो इंदौर दोस्तों नंबर एक पर है। दूसरे नंबर पे दोस्तों यहां पर सूरत को रखा गया है और तीसरे नंबर पे दोस्तों यहां आपको नवी मुंबई देखने को मिलेगा, ठीक है, नवी मुंबई, ठीक है। तो इसको भी याद रखेंगे दोस्तों, लेकिन कब, जब एक लाख से अधिक जनसंख्या की बात करें तब, ठीक है। इंडियन रोड कांग्रेस 2022 का आयोजन दोस्तों कहां पे किया गया है, तो ये जो रोड कांग्रेस हुआ था इसका आयोजन हुआ दोस्तों लखनऊ में। कहां पर हुआ दोस्तों, लखनऊ में, ठीक है। इसी तरह से स्पाइस कांग्रेस, जी हाँ दोस्तों स्पाइस, स्पाइस यानी मसाला ना, स्पाइस कांग्रेस की मीटिंग दोस्तों कहां हुई है, तो परीक्षा में आएगा अगर ना तो लोगों को लगेगा लगता है मसालों का शहर दोस्तों केरल वरल कहा जाता है, राज्य कहा जाता है, तो वो नहीं, याद रखेगा। स्पाइस कांग्रेस की जो मीटिंग हुई दोस्तों महाराष्ट्र में हुई, ठीक है, इसको भी याद रखेगा। लिख रहा है किस मंत्रालय ने स्वनिधि से समृद्धि कार्यक्रम में चरण दो का दोस्तों शुभारंभ किया है, तो ये किस मंत्रालय के तहत चल रहा है दोस्तों, तो ये आवास एवं शहरी विकास मंत्रालय की तरफ से चल रहा है, ठीक है, आवास एवं शहरी शहरी विकास मंत्रालय, शहरी विकास मंत्रालय की तरफ से चल रहा है दोस्तों, ठीक है। अच्छा, इसके मंत्री कौन दोस्तों, तो इसके मंत्री दोस्तों हरदीप हरदीप सूरी, यही है ना, ठीक है, हरदीप जी हैं, याद रखेगा, ठीक है। तो इसको भी आप ध्यान रखेंगे, अच्छा सवाल है। आगे बढ़िए, अगला लिख रहा है दोस्तों भारत का बारहवां राष्ट्रीय विज्ञान फिल्म महोत्सव क्या है दोस्तों, बारहवां राष्ट्रीय विज्ञान फिल्म महोत्सव की बात कर रहा है, विज्ञान फिल्म महोत्सव की बात कर रहा है। वैसे तो देखेंगे तो तिरपनवां फिल्म महोत्सव गोवा में आयोजित किया गया था, कंट्री फोकस फ्रांस को रखा गया था, आपको याद होगा। यहाँ बारहवां राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव की बात कर रहा है और आपसे पूछ रहा दोस्तों लोकेशन इसकी कहां पर है, तो याद रखेगा ये जो विज्ञान महोत्सव हुआ था ये आपके भोपाल में आयोजित किया गया था। कहां पर दोस्तों, भोपाल में किया गया था, भोपाल मध्य प्रदेश में, याद रखेंगे ये विज्ञान महोत्सव आयोजित किया गया था, ठीक है। लिख रहा मानव तस्करी को रोकने के लिए, ठीक है, मानव यानी छोटे छोटे बच्चों की तस्करी, बच्चियों की तस्करी होती थी, उसके लिए दोस्तों राष्ट्रव्यापी अभियान प्रारंभ किया गया। उस, आप, उस अभियान का नाम क्या दोस्तों, तो उसका नाम है दोस्तों ऑपरेशन आहट। क्या नाम है दोस्तों, ऑपरेशन ऑपरेशन आहट नाम है, याद रखेंगे आहट नाम है। किसने चलाया था दोस्तों, तो रेलवे सुरक्षा बल जो दोस्तों आरपीएफ, ठीक है, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स दोस्तों उसी ने चलाया था, ठीक है। लिख रहा है सार का सार का कार्यक्रम का शुभारंभ दोस्तों किसके द्वारा किया गया? वही दोस्तों ये भी शहरी एवं आवास विकास मंत्रालय के द्वारा, शहरी एवं आवास विकास मंत्रालय के द्वारा दोस्तों इसका भी शुभारंभ किया गया है सार कार्यक्रम का, ठीक है। तो इसको भी आप याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए, अगला लिख रहा है कि किसके द्वारा, बहुत ध्यान से दोस्तों एक एक चीजों को समझते चलेगा, कोई जल्दीबाजी नहीं, इत्मीनान से आप देखते चलिए, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा है किसके द्वारा ब्रेविंग, क्या लिखा है यहां पर, ब्रेविंग लिखा है, ब्रेविंग अ वायरल स्टॉर्म, जिसमें कोविड नाइनटीन वैक्सीन स्टोरी से संबंधित एक पुस्तक है दोस्तों। इस पुस्तक को किसने लिखा है? तो याद रखेगा फेमस राइटर है दोस्तों आशीष चांदोकर। क्या नाम दोस्तों? आशीष चांदोकर। अब इतनी बड़ी स्टोरी दोस्तों तो एक व्यक्ति ने नहीं लिखा, दो लोगों ने मिलकर लिखा, आशीष चांदोकर और सूरज सुधीर ने, ठीक है, सूरज सुधीर ने मिलकर लिखा दोस्तों इस किताब को, ये भी लिखेगा यार, ठीक है। लिखे भारतीय सिनेमा के इतिहास में पहली बार सिर्फ आदिवासी समुदाय, क्या लिखा दोस्तों, पहली बार सिर्फ आदिवासी समुदाय द्वारा अभिनीत फिल्म का नाम क्या है दोस्तों? तो याद रखिएगा इसका नाम है धाबरी। क्या नाम है दोस्तों? धाबरी, ठीक है, धाबरी पूरा नाम है दोस्तों पिक्चर का, धाबरी कुरुवी, ठीक है, कुरुवी, धाबरी कुरुवी। पहली बार दोस्तों आदिवासी समुदाय के द्वारा ही दोस्तों पूरा का पूरा ये फिल्म अभिनीत किया गया, इसलिए दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऑनलाइन बाल यौवन शोषण सामग्री के प्रसार के मामलों में जांच के संबंध में किस ऑपरेशन का शुभारंभ किया गया? यौन शोषण सामग्री के प्रसार के मामलों में दोस्तों जांच के लिए दोस्तों ये कौन सा ऑपरेशन आया है? तो यहां पर चलाया गया है ऑपरेशन मेघ चक्र। कौन सा है दोस्तों? ऑपरेशन ऑपरेशन मेघ चक्र चलाया गया है, यह भी आप याद रखेंगे, ठीक है। जो देखिए हम क्या करते हैं दोस्तों, किताबों को पढ़ते हैं, पढ़ने के बाद निचोड़ निकालते हैं कि क्या छूट रहा है, क्या परीक्षा में बेशक परीक्षा में पूछा जा सकता है, उनका कलेक्शन दोस्तों किया जा रहा है और वही आपको दिया जा रहा है। तो आज का सेशन दोस्तों यहीं पे समाप्त होता है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपने पूरी सीरीज देखी होगी, जितना भी पार्ट आपको दिया गया वो पूरा का पूरा पार्ट आपने देखा होगा, और देखा होगा तो निश्चित रूप से आपको आपकी परीक्षा में बहुत मदद मिलेगी, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। ऐसे विषय जो पूरी तरह से यूट्यूब पर पढ़ा दिए गए उन्हीं का हैंड रिटन नोट्स है, जिन्हें आप हमारे वेबसाइट या एप्लीकेशन से ले सकते हैं। किताबें भी STUDY91 की आती हैं तो उसके माध्यम से अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज का सेशन ही समाप्त होता है, मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.